छात्रों, मैं VISHNU DUTT SHARMA आज आपका इस सेशन में एक बार फिर स्वागत करता हूँ। छात्रों, आज अपन देखेंगे जो आईसी इंजन जो है, इंटरनल कंबशन इंजन, किसके अंदर जो कूलिंग करते हैं अपन इंजन की, तो इस कूलिंग की रिक्वायरमेंट क्यों है, यानी जो अपना टॉपिक है वो है कि इस कूलिंग की नेसेसिटी क्या है, इंजन की कूलिंग क्यों करते हैं, चाहे अपन डीजल इंजन की बात करें चाहे पेट्रोल इंजन की बात करें। तो अपन इंजन कूलिंग की नेसेसिटी क्यों है इस पे छात्रों अपन जाएँ, उससे पहले अपन यदि देखें कि जो अपना सिलेंडर है उस सिलेंडर का यदि कट सेक्शन अपन देखें और कट सेक्शन के अंदर इंटरनल जो फ्यूल जब बर्न होता है तो वहां का टेम्परेचर, सिलेंडर की वाल का टेम्परेचर, बाहर एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर, इसको यदि अपन सब देखें तो अपने को कूलिंग की क्यों आवश्यकता है वो अपन ज़्यादा बेटर तरीके से डिस्कस कर पाएंगे। तो सबसे पहले अपन देखते हैं एक वॉल का कट ऑफ सेक्शन, किस तरह से वॉल को यदि अपन कट करें तो ये डायग्राम आप लोगों के सामने है। ये सिलेंडर की वॉल्स है, ठीक है, एक वॉल इस साइड में आपका फ्यूल बर्न होता है, ये जो साइड है इसके अंदर आपका जो सिलेंडर है, सिलेंडर के अंदर फ्यूल आता है, यहाँ पे बर्न होता है। ये कट सेक्शन है तो आपको इजीली दिखे इसलिए थोड़ी इसकी जो थिकनेस है, थिकनेस थोड़ी ज़्यादा दिखाई हुई है वॉल की। और ये जो लाइन ब्लैक कलर में जो लाइन आपको दिख रही है ये है टेम्परेचर ग्रेडियंट, यानी बाहर से लेके सिलेंडर के अंदर तक जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर क्या होता है फ्यूल का, वो तो ये टेम्परेचर ग्रेडियंट है सारा का सारा। अब इसको अपन देखें तो ये जो लाइन दिखा रखी है ये है आपकी एयर फिल्म, यानी ये वो पोर्शन है इंजन का जो कि एटमॉस्फेयर के कॉन्टेक्ट के अंदर आता है। यहाँ पे है आपकी गैस फिल्म, यानी ये वो पोर्शन है जो कि जैसा मैंने आपको बताया जो सिलेंडर यहाँ पे फ्यूल आपका बर्न होता है। अब आप इसमें देखिए ये बाहर की साइड में जो कूलिंग एयर है ये आपकी जो सिलेंडर की जो वॉल्स होती है उस सिलेंडर की वॉल के कांटेक्ट में आती है और एक फिल्म जो है एयर की फिल्म बन जाती है यहाँ पे। तो कूलिंग एयर का टेम्परेचर यदि अपन बात करें तो लगभग 25 डिग्री से 35 डिग्री के आसपास इसकी रेंज होती है, जनरली जो रेंज होती है अपन। और जो कूलिंग एयर अपन यहाँ पे देखें ये आपका टेम्परेचर होता है 25 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड। यहाँ पे ये सिलेंडर की वॉल आ गई है, तो सिलेंडर की वॉल और इसके अंदर अपन देखें तो इसके अंदर ग्रेडियंट जो एक स्ट्रेट लाइन जो है, स्ट्रेट लाइन के अंदर आपका टेम्परेचर राइज होता है और वो टेम्परेचर जो इस पॉइंट के ऊपर जो आपका है वो 100 से 150 डिग्री सेंटीग्रेड तक हो जाता है। ये अपन बात कर रहे हैं जब फ्यूल आपका बर्न हो रहा है, इंजन आपका रनिंग कंडीशन में, उस केस की अपन बात कर रहे हैं। फिर ये सिलेंडर की वॉल्स है, इस सिलेंडर की वॉल्स में अगेन आपका टेम्परेचर राइज हो रहा है और इस पॉइंट के ऊपर जो टेम्परेचर है वो आपका 150 से 200 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है। ये आपकी गैस की एक फिल्म बनी हुई है और यहाँ जो आपका कंबशन होता है और इस कंबशन में जो आपका जो टेम्परेचर राइज होता है, जो मैक्सिमम टेम्परेचर अपन कह सकते हैं जो कि एक्सपेंशन से जस्ट पहले जो आपका जहाँ पे पावर स्ट्रोक होता है और फ्यूल जब आपका बर्न होता है तो मैक्सिमम टेम्परेचर जो आपका पहुंचता है वो 2300 डिग्री सेंटीग्रेड से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है।
तो इसमें अपने छात्रों क्या देखा कि जो अंदर का जो टेम्परेचर है वो है 2300 डिग्री से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड। तो ये टेम्परेचर अपने को इसको कूल करना बहुत जरूरी है, क्योंकि यदि इतना टेम्परेचर आपका मेंटेन रहा तो जो सिलेंडर का जो सिलेंडर की बात करो या यहाँ जो पिस्टन आपका रन करता है, रेसिप्रोकेटिंग मोशन करता है, तो उनका जो मटेरियल है दोनों मटेरियल पे आपका इम्पैक्ट आएगा। दोनों मटेरियल, सिलेंडर के मटेरियल की और पिस्टन के मटेरियल के डैमेज होने की पूरी पूरी संभावना होती है। इसके अलावा और बहुत सारे पैरामीटर हैं जो कि इस हाई टेम्परेचर को वजह से समस्याएं हो सकती है। अब इस हाई टेम्परेचर की वजह से क्या-क्या दिक्कत हो सकती है अपने को, उसके बारे में यदि अपन बात करें तो सबसे पहला आता है इसके अंदर, ये आपके सामने है, chemical and physical changes in oil. जो अपन ऑयल यूज करते हैं, जिस लुब्रिकेटिंग ऑयल की अपन बात करते हैं, तो उसके अंदर केमिकल और फिजिकल चेंजेस दोनों आ जाते हैं इस हाई टेम्परेचर की वजह से। और उससे होता क्या है, उससे जो पिस्टन रिंग्स जो आपकी है उस पिस्टन रिंग का वियर हो सकता है और पिस्टन रियर जो है आपकी सिलेंडर के अंदर के साइड में स्टिक कर सकती है। सिलेंडर की जो ये पिस्टन रिंग, आपका पिस्टन यहाँ पे मूव करता है और पिस्टन रिंग इस वॉल के कॉन्टेक्ट में रहती है। तो जब आपका टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो एक्सपेंड हो जाएगी, एक्सपेंड हो जाएगी तो पिस्टन इस जो पिस्टन रिंग्स जो है इस वॉल पे स्टिक हो जाएगी और जो स्टिक हो सकती है तो उससे क्या पिस्टन आपका सीज होने की संभावना भी उसके अंदर हो जाती है। और जैसा मैंने आपको बताया था के साथ साथ हाई टेम्परेचर की वजह से पिस्टन और सिलेंडर जो है उसका मटेरियल जो है उसकी स्ट्रेंथ भी आपकी कम हो जाती है। तो अपनी कोशिश ये होनी चाहिए जो 2300 से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है वो आपका टेम्परेचर लगभग 170 डिग्री के आसपास अपन मेंटेन रखते हैं। 170 डिग्री या 150 से 200 डिग्री आप कह सकते हो। तो 150 से 200 डिग्री आपको ये मेंटेन टेम्परेचर रखना है यदि अपन चाहते हैं मटेरियल की स्ट्रेंथ और इसका जो लुब्रिकेंट है, लुब्रिकेंट की जो फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज उसमें चेंजेस ना आए। और जैसे मैंने कहा आपकी यदि टेम्परेचर ज़्यादा रहा तो ओवर हीटिंग होगी, और ओवर हीटिंग आपकी क्या होती है, स्पार्क प्लग जो है, स्पार्क प्लग जो है उसके जो इलेक्ट्रोड होते हैं उसकी आपकी ओवर हीटिंग हो सकती है। उस इलेक्ट्रोड की ओवर हीटिंग से क्या होती है, आपका वो पॉइंट जो है एज ए स्पार्क प्लग काम करना चालू कर जाता है। और उससे क्या होता है, जो मेटेरियल सक्शन स्ट्रोक आपका स्टार्ट होता है, कंप्रेशन स्ट्रोक होता है, तो जनरली अपन क्या करते हैं 20 से 25 डिग्री पहले अपन स्पार्क इग्निशन में स्पार्क प्रोड्यूस करते हैं। अब चूंकि स्पार्क प्लग जो है उसके इलेक्ट्रोड पहले से ही हॉट हो गए, ज़्यादा ओवरहीटेड हो गए, तो वो पहले इग्निशन स्टार्ट कर देंगे, तो वो प्री इग्निशन की फिनोमिना हो जाती है। और उसकी वजह से डेटोनेशन, जो कि आपका डेटोनेशन की समस्या मैंने बताई रखी आपको, तो डेटोनेशन जो है बहुत ज़्यादा आपकी नोकिंग की फिनोमिना की यदि अपन बात करें तो इंजन की रनिंग जो है स्मूथ रनिंग आपकी नहीं होगी। इसके साथ साथ जब आपका टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है तो जो चार्ज होगा, चार्ज की वॉल्यूमेट्रिक इफिशियंसी है वो भी आपकी कम हो जाएगी, और वॉल्यूमेट्रिक इफिशियंसी जब कम हो जाएगी तो नेचुरली पावर जो है, पावर आउटपुट भी आपका ऑटोमेटिकली जो है वो कम हो जाएगा। देन बर्निंग ऑफ लुब्रिकेटिंग, जैसे मैंने आपको बताया था। इसके साथ साथ जो है ये हाई टेम्परेचर जो है, हाई टेम्परेचर आपका जो सिलेंडर पिस्टन है या और बहुत सारे जो पार्ट्स हैं उन पार्ट्स में क्रैकिंग की फिनोमिना है उसको भी आपको डेवलप करने में सहयोग करता है। तो ये अपन ने देखा छात्रों को जब ओवर हीटिंग की अपन बात करते हैं या हाई टेम्परेचर की बात करते हैं तो हाई टेम्परेचर से क्या-क्या नुकसान अपने को हो सकता है।
जैसा कि आपने छात्रों इंजन देखा है, इंजन की जब अपन थर्मल एफिशिएंसी की बात करते हैं तो ये जो थर्मल एफिशिएंसी है वो लगभग 30 से 35% होती है। और जो कूलेंट की अपन बात करते हैं, कूलेंट के द्वारा भी जैसे मैंने आपको हीट बैलेंस शीट बताई है, आईसी इंजन की जब अपन हीट बैलेंस शीट ड्रॉ करते हैं तो उसमें कूलेंट के द्वारा जो हीट बाहर निकाली जाती है वो भी लगभग 30% के आसपास होती है। और एक अपने को ये भी ध्यान में रखना जरूरी है कि अपन 30% से ज़्यादा कूलेंट के द्वारा हीट रिमूव ना करें, कि जैसे मैंने कहा हाई टेम्परेचर, तो हाई टेम्परेचर को आपको जो 2500 डिग्री के आसपास टेम्परेचर है उसको आपको 270 डिग्री के आसपास रखना ही पड़ेगा। 170 डिग्री के आसपास आपको, जैसे रेंज की अपन बात करें तो 150 से 200 के आसपास आपको उसको मेंटेन करना है। यदि आपने ज़्यादा हीट रिमूव कर दी 30% ज़्यादा, तो उससे क्या होगा, जो थर्मल एफिशिएंसी जो अपने को 35% मिल रही है वो थर्मल एफिशिएंसी भी आपकी कम हो जाएगी। तो ये अपने को ध्यान रखना है कि हीट अपन एक्सेस भी ना उसे रिमूव करें। अब बात आती है जो कूलेंट अपन यूज कर रहे हैं उस कूलेंट की क्या-क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए जो कूलेंट अपन यूज करेंगे, क्योंकि जैसे मैंने कहा आपको कूलेंट जो है यूज करना पड़ेगा जिससे आपका टेम्परेचर आपका मेंटेन रहे। तो कूलेंट की जो प्रॉपर्टीज आपको ध्यान में रखनी है, कूलेंट की प्रॉपर्टीज क्या होनी चाहिए। सबसे पहले आती है हाई थर्मल कैपेसिटी होनी चाहिए। तो जैसे मैंने आपको कहा जो कूलेंट अपन यूज कर रहे हैं तो कूलेंट आपका हाई टेम्परेचर जो है सिलेंडर के अंदर, तो वो जो हीट जो है उससे क्या होगा, आपकी वॉल गर्म होगी। वॉल गर्म होगी तो आपको वॉल का जो सिलेंडर की वॉल जो है, सिलेंडर की वॉल से आपको जल्दी से जल्दी आपको थर्मल कैपेसिटी यदि हाई थर्मल कैपेसिटी होगी तो थर्मल की वॉल से जो हीट ट्रांसफर होगी कूलेंट के पास, वो हीट ट्रांसफर आपकी इजीली एंड क्विकली होगी। तो इसकी हाई थर्मल कैपेसिटी होनी चाहिए, विस्कोसिटी आपकी लो होनी चाहिए कूलेंट की यदि अपन बात करें। कॉस्ट की अपन बात करें तो कॉस्ट आपकी लो होनी चाहिए और इजीली आपके पास ये अवेलेबल होना चाहिए जो कूलेंट अपन यूज करें। नॉन टॉक्सिक होना चाहिए, किसी तरह का टॉक्सिनेशन नहीं होना चाहिए इसके अंदर। केमिकली इनर्ट होना चाहिए, ऐसे नहीं आप हाई टेम्परेचर हो या वो टाइम के हिसाब से केमिकली उसमें कुछ रिएक्शन हो जाए तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए, केमिकली इनर्ट होना चाहिए। नॉन कोरोजिव होना चाहिए, ऐसे नहीं कूलेंट आपका ऐसा होगा जो उसको सिलेंडर है या सिलेंडर की जो वॉल्स है, सिलेंडर की वॉल्स को कोरोजन की वजह से उसको डैमेज करना चालू कर दे तो नॉन कोरोजिव होना चाहिए। और लो फ्रीजिंग टेम्परेचर होना चाहिए, जो फ्रीजिंग, फ्रीजिंग टेम्परेचर है वो कूल-, कूलेंट का आपका लो होना चाहिए। अब छात्रों यदि अपन बात करें फिर कूलेंट यूज किसको करें अपन, तो जनरली आईसी इंजन की अपन बात करते हैं तो आईसी इंजन के अंदर वाटर जो है, जो मैंने आपको जो प्रॉपर्टी बताई लगभग सारी की सारी जो प्रॉपर्टीज है वो आपको वाटर के अंदर मिलती है। तो वाटर जो है आपका उसको अपन as a coolant generally use करते हैं। पर वाटर में एक समस्या क्या होती है, जीरो डिग्री पे आपका फ्रीज हो जाता है। तो जो कंट्रीज हैं, यूरोपियन कंट्रीज की अपन बात करें या दूसरे जो कंट्रीज है वहाँ टेम्परेचर डाउन होता है तो वहाँ पे वाटर आपका फ्रीज होने की संभावना रहती है। तो वाटर को जब अपन एज ए कूलेंट यूज करते हैं तो उसके अंदर एंटी फ्रीजिंग सॉल्यूशन जो है वो उसके अंदर डाला जाता है, जिससे कि वो पानी जो आपका है जीरो डिग्री पे आपका पानी जो है वो सॉलिड रूप में सॉलिड के अंदर कन्वर्ट ना हो जाए। तो जीरो डिग्री फ्रीज हो जाएगा, वहां टेम्परेचर आपका माइनस दस माइनस पंद्रह डिग्री टेम्परेचर यदि आपका चलता है तो इस चीज आपको ध्यान में रखनी है। तो उसके अंदर अपन क्या करते हैं, पानी के साथ एंटी फ्रीज सॉल्यूशन अपन जो है वो मिक्स कर देते हैं। और एंटी फ्रीज सॉल्यूशन की अपन जो बात करते हैं वो सबसे जो कॉमन जो यूज करते हैं अपन वो मेथिल एंड एथिल अल्कोहल जो है और एक एथिलीन ग्लाइकोल, ये दो जो तीन हो गए एक तरीके से, methyl alcohol, ethyl alcohol, ethylene glycol. तो तीन जो है इसको अपन पानी के अंदर यूज करते हैं पानी के सॉल्यूशन के साथ, जिससे पानी आपका फ्रीज ना हो पाए। तो छात्रों ये अपना आज कूलिंग के बारे में अपन डिस्कस किया। अब जो कूलिंग के जो मेथड्स हैं जिसको अपन इस कूलेंट को यूज करते हैं, किस तरह से अपन इंजन को कूल करेंगे, कौन कौन से मेथड्स हैं, तो नेक्स्ट वन पे अपन कूलिंग के मेथड्स के बारे में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।